IndiaTV YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
कोरोना काल में पिछले लंबे वक्त से बंद पड़े योगी के जनता दरबार की आज से एक बार फिर से शुरुआत हो गई है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ में अपने सरकारी आवास में आज लोगों की समस्याओं का निदान करने के निर्देश दिए। तो वहीं योगी आदित्यनाथ ने जनता दरबार में पब्लिक से डायरेक्ट संवाद किया। तो कांग्रेस भी यूपी के लिए इलेक्शन मोड में अब नजर आ रही है। जिम्मेदारी मिली है प्रियंका गांधी को, उनके कंधों पर यह जिम्मेदारी, जिसके लिए खास प्लान तैयार किया गया है। आज प्रियंका गांधी उत्तर प्रदेश के कांग्रेस नेताओं के साथ वर्चुअल संवाद करने वाली हैं, जिसमें वो 2022 में उत्तर प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव की रणनीति पर चर्चा करेंगी। इसके अलावा प्रियंका गांधी का जोर कांग्रेस के उस संगठन को मजबूत करने पर होगा जो पिछले कुछ चुनाव में बिखरता हुआ नजर आया। 2017 और 2019 में बेहद खराब प्रदर्शन के बाद उत्तर प्रदेश में प्रियंका वाड्रा के सामने कांग्रेस को संभालने का एक बड़ा चैलेंज है। तो मिशन यूपी के लिए कांग्रेस और प्रियंका गांधी की प्लानिंग का ब्लूप्रिंट क्या है वो भी आपको बताते हैं। अभी तक की तस्वीर से यह तो साफ है कि कांग्रेस उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव अकेले ही लड़ने वाली है, यानी कि किसी पार्टी के साथ वो गठबंधन नहीं करेगी। 2022 की अग्नि परीक्षा पर प्रियंका इस महीने से निकल सकती हैं। खबर है कि इसी महीने प्रियंका गांधी 10 दिनों के लिए उत्तर प्रदेश के दौरे पर भी रह सकती हैं। इस दौरान वो लखनऊ, प्रयागराज और रायबरेली जा सकती हैं, जहां वो संगठन और पदाधिकारियों के साथ बैठक करेंगी।
नमस्ते, मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए IndiaTV YouTube channel subscribe करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। जुड़े रहें IndiaTV के साथ।